आखिर कॉंग्रेस पार्टी छोड़कर साड़े बड़े बड़े निता जा क्यू रहे हैं। अमेठी में स्मृति इरानी के सामने कॉंग्रेस का कौन सा निता खड़ा होगा। लेकिन कॉंग्रेस छोड़ने वाले प्रमोद कृष्णम तो ऐसे ऐसे खुला से कर रहे हैं कि गांधी परिवार के अंदर के ऐसे ऐसे राज लोगों को बता रहे हैं कि जनता है। देंकर गांधी ची भी अभी चुनाप के लिए नहीं हो पाया कि कहां से चुनाप लड़ेंगी। वो अपने सर्वाइवल की लड़ाई लड़ रहे हैं पायटी के भीतर। उनका भी सम्मान नहीं है। उनको कोई जिम्मेदारी नहीं दिये। यह दुर भाग गये। जबकि कॉंग्रेस पायटी की सरवाधिक लोग प्रियनिता प्रियन कड़ा दिए। अमेठी की सीट कॉंग्रेस पार्टी के लिए चुनोती बनी हुई है। एक तरफ गांधी परिवार अपनी खांदानी सीट से मोह चोड़ नहीं पा रही है। तो वहीं दूसरी तरफ उसे हार का भी डर सता रहा है। इस मृतिरिन रानी ने तो बकाइदे अमेठी में अपना ग्री परवेश करके अमेठी को लंबे समय तक अपने किला बनाने का फैसला ले लिया है। तो वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस पार्टी अभी भी अपना उमिद्वार तलास रही है। आखिर कॉंग्रेस पार्टी के अंदर इस स्वक्त चल क्या रहा है गांधी परिवार क्या सोच रहा है इन सब पर कभी प्रियंका गांधी के खासम खास रहे प्रमोध कृष्णम बड़े बड़े खुला से कर रहे हैं देखे पागल विक्ति कुछ भी कह सकता है बच्चा जो बालक हो और जो पागल हो वो तो कुछ भी कह सकता है बालकों की बातों पर और पागल विक्ति की बात पर कोई किसी को सीरियस में लेना चाहिए प्रमोध कृष्णम ने के बाद जग जाहिर कर दी है कि आखिर गांधी परिवार से कौंग्रेश के बड़े-बड़े नेता ना राज इस की गांधी परिवाद नहीं बलकि राहूल गांधी के नौकत चला रहे हैं जिससे बड़े-बड़े नेताओं की बेज़ती हो रही है देखें दूबते जहाज पर कौन रुकना चाहेगा कॉंग्रेस एक दूबता जहाज है और जिसके कैप्टन राहूल गांधी हो उजहाज में कोई नहीं रुक पाएगा चलांग लगा लगा के लोग भाग रहे हैं और भी जाएंगे चुनाब के बीच में भी बहुत लोग जाएगे जितने बड़े सीनियर नेता हैं कॉंग्रेस के उनका सबका दम गोटवा है उनकी बेज़ती हो रही है उनका अफमान हो रहा है राहूल गांधी जी के जो नौकर है वो उनका अफमान करते है करणा करण की बेटी, फुरेश पशोरी, अशोक चभान ये सब बहुत बड़े नेता है गुलाम नभी आज़ाद ये सब बहुत बड़े नेता है इनकी रगों में कॉंंग्रेस का लहू तौरता था लेकिन ये sب क्यों गए क्योंकि राहुल गांदीजी के जो नौकर हैं वो इनकी बेज़जती करते हैं कॉंग्रेस पारटी वो पारटी है जो बड़े बड़े नेताओं की पारटी थे लेकिन अब कॉंग्रेस को नौकर चला रहे हैं और वो नौकर बड़े-बड़े नेताओं की बिज़ती करते हैं तोहीन करते हैं अफ्मान करते हैं कभी आप पूचिएगा कमलांच जी से अकेले में पूचिएगा दिगविजय सिंग जी से पूचिएगा आनन शर्मा जी से पूचिएगा उलाम नवी आजास साब से पूचिएगा कपिल सिब्बल से पूचिएगा आर पियन सिंग जितिन प्रसाद सुश्मिता देव सुरेश तोहीन होती है इनका बड़ा दिल दुखी है तो इस सब एक एक करके जा रहे हैं और भी जाएंगे अमेठी जिला यूध कॉंग्रेस की तरब से लगाए गए इस पोस्टर को देखिए इस पोस्टर पर जो लिखा है उससे पढ़िये लिखा है लेंगे बतला देंगे खून भाईया पर अमेठी सूँ केरल के वायनाट से राहूल गांधी की उम्मितवारी का एलान होने के बाद भी अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के समर्थक और कार्यकरता राहूल गांधी को अमेठी बुला रहे हैं अमेठी से चुनाव लड़ने की मांग कर रहे हैं इसके लिए पोस्टर बैनर भी लगाय जा रहे हैं कॉंग्रेस इसे लेकर मौन है वहीं बीजे पीनेता अटैकिंग मोड में आ गए है देखिए इनको अमेठी के जनता पर भरोसा नहीं जिस अमेठी की जनता ने इंद्रा गांधी के परिवार को सम्मान देने का काम पांच साल इन्होंने अपने भाशन में सम्मान के बगले अमेठी के जनता को अपमानित किया शुक्रबार को कॉंग्रेस की तरब से उम्मेठी की पहले लिस्ट जारी होई पहली लिस्ट में 49 उमेठी का नाम है इस लिस्ट में कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी का भी नाम है लेकिन उनके नाम के आगे अमेठी नहीं वायनार लिखा है कॉंग्रेस की पहली लिस्ट में ना ही अमेठी का जिक्र है और ना ही राय बरेली का नाम है लिस्ट जारी होने से पहले इसकी जोर शोर से चर्चा थी कि अमेठी से राहुल गांधी और राय बरेली से प्रियंका गांधी को अमितवार बनाया जाएगा लेकिन लिस्ट में अमेठी और राइबरेली का कोई जिक्र नहीं किया गया जिसके बाद से ही संचैप बना हुआ है वहीं कॉंग्रेस की पहले लिस्ट में राहुल गांधी के वायनाड से चुनाओ लडने के एलान से बीजेट भी को बैठे बिठाए कॉंग्रेस को घेरने का मुद्दा मिल गया है यानि कि जो चुनाओती दी थी स्मृती रानी जी ने पूरे भाजपा ने कि आईए इतना दमखम है तो लड़िये अमेठी से लेकिन साफ जाहर है कि वो डर के भाग गए है राहुल कांधी का वायनाट से चुनाओ लड़ना तो तै हो गया है लेकिन अमेठी पर सस्पंस कायम है बीजेपी की तरफ से दावा किया जा रहा है कि अमेठी को लेकर राहुल गांधी या फिर कॉंग्रेस का आत्म विश्वास कमजोर पड़ गया है क्या 2019 की तरफ राहुल गांधी अमेठी और वायनाट दोनों जगे से चुनाओ लड़ेंगे या फिर सिर्फ वायनाट से ही ताल ठोकेंगे सवाल है कि वायनाट राहुल की पहली पसंद क्यों बना हुआ है कॉंग्रेस वोटरों के मन में भी सवाल है कि राहुल गांधी अमेठी से लड़ेंगे या इस पार बिल्कुल ही छोड़ देंगे क्या राहुल के लिए अमेठी को अलवेदा बोलने का वक्त आ क्या है अगर नहीं तो अमेठी राय बरेली पर कॉंग्रेस मौन क्यों है अगर अमेठी से राहुल नहीं तो फिर कौन? क्या इस पार राय बरेली अमेठी से गांधी परिवार का कोई भी उम्मितवार नहीं होगा? सोनिया गांधी राय बरेली से लोग सभा चुनाओ लड़ने के बाद राजस्थान से राजसभा सांसत बन गई है वहीं राहुल गांधी के अमेठी से चुनाओ लड़ने को लेकर कॉंग्रेस की तरब से अभी तक कोई सीधा संदेश नहीं दिया गया है अधार लक्स है राहुल गांधी को प्रदाण मंत्री बनाना और लालू जी का एक मात्र रक्स है इनके बेटे को मुख्यमंत्री बनाना मुझे बताओ जो आप अपने बेटे बेटियों को प्रदान मंत्री मुख्यमंत्री बनाना चाहते हो वो आपके बेटे बेटियों का भला कर सकते हैं क्या पीजेपी की तरफ से ताने तो ये भी बारे जा रहे हैं कि अमेठी अगर कॉंग्रिस का गढ़ है तो राहूल गांधी सिर्फ अमेठी से क्यों नहीं चुनाओ लड़ रहे हैं? वाइनार्ड और अमेठी दोनों जगों से चुनाओ लड़ने की चर्चा क्यों है? अगर राहूल गांधी सिर्फ अमेठी से ही चुनाओ लड़ते तो समझा जा सकता था कि उन्होंने स्पृति इरानी का ओपन चैलेंज कुबूल कर लिया है बड़ा सवाल है कि राहूल गांधी को स्पृति इरानी से चुनाओ में एक बर फेर पटखनी खाने का डर है? पार्टी जो लिस्ट देता है कैंडिरेट वो अपना पार्टी का हिसाब से उसका संगरनिक तरीका के हिसाब से उसका नियता का पोजिशन के हिसाब से वो तैय करके कैंडिरेट करता है अमेठी में स्मृती इरानी ने अपना घर पनवा लिया है ग्रिप्रवेश कर चुकी हैं अमेठी की मिट्टी से जोडने का दावा करती रहती है अमेठी में स्मृती इरानी का धुआधार दोरा चल रहा है स्मृति इरानी लगातार अमेठी के लोगों से मुलाकात करके राहुल गांधी को 2019 की करारी हार याद दिला रही है जिसे खुद साहरे की ज़रुरत है वो दूसरों का साहरा कैसे बनेगा अमेठी लोग सभा सीट पर दशकों से कॉंग्रेस का ही कबजा रहा है गांधी परिवार ही इस सीट पर विजय होता रहा लेकिन 2019 में इस सीट पर इस्मृती इरानी ने राहुल गांधी को हरा दिया अमेठी में राहुल बना में इस्मृती की चुनावी जंग 15 साल पुरानी हो चली है साल 2009 में इस्मृती इरानी ने पहली बार अमेठी से चुनाव लड़ा था तब राहूल गांधी ने 3,70,000 से भी अधिक वोटों से इस्पृती को हरा दिया था 2014 के लोग सभा चुनाओं में भी राहूल गांधी ही जीते लेकिन इस्पृती इरानी के हार कांतर 1,00,000 तक पहुँच गया लेकिन 2019 के चुनाओं में कहानी बलट गई इस्पृती हीरानी के हाथो राहूल गांधी 55,120 वोट से हार गए 2024 के चुनाओं में इंडिये को हराने के लिए विपक्ष की तरफ से इंडी गडवंधन बनाया गया लेकिन कॉंग्रिस का इंडी गडवंधन केरल के उस वायनाट सीट पर नहीं ठिक पाया है जहां से वो खुद सांसद हैं, जहां से राहूल गांधी के चुनाओं लड़ने का अधिकारी क्रूप से एलान हो चुका है इंडी कडवंधन में शामिल CPI ने वायनाट सीट पर उम्मिदवार उतार दिया है CPI ने वायनाट लोग सभा सीट से एनी राजा को अपना उम्मिदवार भोशित किया है CPI महासचिव धी राजा नहीं ये जानकारी दी है एनी राजा धी राजा की पतनी है और CPI की राश्ट्रिय महिला समाख्या महासचिव है कॉंग्रेस और लेफ्ट बिहार से लेकर पश्चिम बंगाल तक मिलकर चुनाव लड़ने का करार कर चुकी है वहाँ दोनों ही दलों के उम्मिदवार एक दूसरे के खिलाफ ताल ठोकते नजर आने वाले है वाइनाट की सियासी समीकरण की बाद करें तो वहाँ 56 फीजदी मुस्लिम वोटर है 34 फीजदी हिंदू वोटर है 9 प्रतिशत इसाई हैं और 1 प्रतिशत जैन वोटर है उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस का समाजवादी पार्टी के साथ गड़बंधन हुआ है इसके तहट कॉंग्रेस 17 सीटों पर अपने उम्मेद्वार उतारेगी कॉंग्रेस को मिली 17 सीटों में अमेठी राइबरेली जैसी पार्टी की परंपरगत सीटें भी शामिल है लेकिन अभी तक कॉंग्रेस यूपी में एक भी सीट पर प्रत्याशी फाइनल नहीं कर पाई है माना जा रहा है कि यूपी के सीटों के नाम फाइनल किये जाने के साथ ही अमेठी सीट के उम्मेद्वार पर तस्वीर साफ हो जाएगी लेकिन राहूल गांधी के अमेठी के चुनावी मैदान से उतरने या ना उतरने की रणनी दिपर हर किसी की नजर रहने वाली है झाल में झाल आवार पर तस्वीर साफ है